नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। एक और ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है। Nifty 50 17,850 के करीब है। इस हफ्ते 600 पॉइंट की रेंज में ट्रेड किया है, पौने दो परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। तो नेक्स्ट वीक मार्केट में क्या हो सकता है ये चर्चा करने वाले हैं। और इस वीडियो में हम Sectoral Analysis, कौन से सेक्टर मजबूत है, उस सेक्टर के कौन से स्टॉक ज़्यादा मजबूत नजर आते हैं, कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा गिर चुके हैं जहां पर हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कुछ इंडिविजुअल स्टॉक्स जहां पर बहुत ही ज्यादा मूवमेंट हो रहा है, इन सभी चीजों के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो शुरुआत करते हैं F I I D I I activity से। एफ I I's net में सेलर्स रहे हैं, डी I I's net में बायर्स रहे हैं। लेकिन अगर आप एफ I I's और डी I I's के नंबर्स को मिलाकर देखेंगे तो आपको इंस्टीट्यूशंस की तरफ से बहुत ज्यादा सेलिंग होती हुई नजर नहीं आती है, बहुत ज्यादा बाइंग होती हुई नजर नहीं आती है। F I I's versus D I I's चलता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल थोड़ा सा कंफ्यूजन स्टेज नजर आता है। कॉमोडिटी के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे क्रूड ऑयल में आपको एक अच्छा खासा करेक्शन तो देखने को मिला ही है। फिलहाल यहाँ पर थोड़ा बहुत साइडवेज ट्रेंड चलता हुआ नजर आता है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो आपको थोड़ा बहुत और सेल ऑफ देखने को मिल सकता है। ओवरऑल क्रूड ऑयल का प्राइस कंट्रोल में है, ये हमारे लिए अच्छी बात है। नेचुरल गैस के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर भी अच्छा खासा सेल ऑफ चल रहा है, लेकिन ये सेल ऑफ थोड़ा सा अभी एक्सटेंड हो चुका है। यहाँ पर हम टेक्निकल बाउंस बैक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। गोल्ड के बारे में बात करें तो गोल्ड में एक अच्छा ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद कंटिन्यूसली ऊपर गया, लेकिन फिलहाल यहाँ पर रिट्रेसमेंट के संकेत नजर आते हैं। यहाँ पर एक कंटिन्यूस रिट्रेसमेंट कर सकता है या फिर आपको एक बार वापस ऊपर जाकर प्राइस एक्शन बनाकर नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। 54,000 तक रिट्रेसमेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि एक हेल्दी रिट्रेसमेंट माना जाएगा। यूएस डॉलर के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर 80 रुपीस पर एक दो बार सपोर्ट लेने के बाद वापस ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है। दो बार ऑलरेडी यहाँ से रिटर्न हो चुका है, अभी तीसरी बार भी अगर ये सस्टेन हो जाता है तो हाई चांसेस हैं कि यहाँ पर ब्रेकआउट हो सकता है और यूएस डॉलर वापस मजबूत हो सकता है, जो कि क्लियरली मतलब रुपी वीक हो रहा है। तो करेंसी मार्केट से आपको अच्छे संकेत नजर नहीं आते हैं, कमोडिटी मार्केट से अच्छे संकेत हैं। अगर नैस्डैक के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको अच्छा खासा सेल ऑफ देखने को मिला था। नैस्डैक में टेक्नोलॉजी वाले स्टॉक ज्यादा रहते हैं। यूएस में तीन हम इंडाइसेस फॉलो करते हैं, नैस्डैक हो गया, डाउ जोन्स हो गया और एस एन पी 500 हो गया। डाउ जोन्स ने सबसे पहले अच्छी रिकवरी दिखा दी, वो कंटिन्यूस ऊपर गया, फिर वो ऊपर सस्टेन कर रहा है अभी भी। लेकिन नैस्डैक सबसे पिछड़ा हुआ सेक्टर रह गया था टेक्नोलॉजी वाला, ये सबसे ज्यादा अंडर परफॉर्म कर रहा था, लेकिन यहाँ पर भी अभी परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये ब्रेकआउट देखने को मिला, यहाँ पर आपको डबल बॉटम बनता हुआ नजर आता है, जो कि क्लियरली अच्छी बात है। हम ऑलरेडी काफी ऊपर पहुंच चुके हैं, हमारी मार्केट ने ऑलरेडी अच्छी रिकवरी बहुत जल्दी दिखा दी है। अभी हम थोड़ा सा साइडवेज टेरिटरी में चले गए हैं, ग्लोबल मार्केट्स अभी रिकवर करते हुए नजर आते हैं, तो ग्लोबली रिकवरी आ रही है, ये अच्छी बात है। अगर ग्लोबली रिकवरी रहेगी, ग्लोबली सब कुछ अच्छा रहेगा तो हम भी ऑफकोर्स काफी ज्यादा अच्छा यहाँ पर परफॉर्म कर सकते हैं।
हम Nifty 50 के चार्ट पर आ चुके हैं। आप देख पाएंगे यहाँ पर ऑलमोस्ट 19,000 को टच करने के बाद आपको गिरावट देखने को मिली, आपको एक अच्छा सेल ऑफ देखने को मिला। एक रेंज में ट्रेड करा था निफ्टी, लेकिन उसके बाद वापस सेल ऑफ आया, ये लेवल के नीचे निफ्टी जाता हुआ नजर आया, लेकिन बहुत बड़ा सेल ऑफ इसके बाद आपको देखने को नहीं मिला है। वापस आपको एक रेंज में निफ्टी ट्रेड करता हुआ नजर आता है, तो ये इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। दो सौ दिन का मूविंग एवरेज भी यहाँ पर है, तो यहाँ पर ये जो कॉन्सोलिडेशन चल रहा है ये अच्छी बात हो जाती है। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि वापस ये ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिली। आप देख पाएंगे कि बजट के दिन तो आपको ये लो भी टूटता हुआ नजर आया था, लेकिन वापस आपको यहाँ पर अच्छी रिकवरी देखने को मिल रही है। यहाँ पर आपको डबल बॉटम बनता हुआ नजर आता है, तो अगर ये लेवल्स क्रॉस होते जाते हैं तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट में वापस हमें रिकवरी देखने को मिल सकती है। फिलहाल तो यहाँ पर निफ्टी 200 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है, यही हमारे लिए पॉजिटिव सिचुएशन हो जाती है। तो वीकली चार्ट पे चलते हैं, वीकली चार्ट पे सिचुएशन कैसी नजर आती है। तो अगर हम यहाँ पर वीकली चार्ट देखने जाएंगे तो फिलहाल यहाँ पर बेटर सिचुएशन देखने को मिल रही है। लास्ट वीक जो कैंडल बनी थी काफ़ी ज़्यादा भयानक कैंडल थी, क्योंकि यहाँ पर देखिए चार हफ्ते कॉन्सोलिडेट किया, अभी उसका लो अगर तोड़ दिया है तो यही एक्सपेक्ट करेंगे कि भाई अभी यहाँ पर ये लो टूटा है, रेंज टूटा है, तो इतना तो ये गिर सकता है और डायरेक्टली सत्रह हज़ार के लेवल तक आ सकता है। लेकिन ऐसा नहीं हुआ, यहाँ पर रिकवरी जल्दी देखने को मिली, जल्दी निफ्टी आपको ऊपर जाता हुआ नजर आया और वापस ये कोशिश कर रहा है कि इसी रेंज में एंटर हो जाए। तो यहां पर ये सिग्नल ऐसा मिल रहा है कि जो ब्रेकडाउन हुआ है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग ब्रेकडाउन होता हुआ नजर नहीं आता है, थोड़ा बहुत कॉन्सोलिडेट करने के बाद वापस ये ऊपर जाने की संभावनाएं रखता है। अगर हम मंथली चार्ट देखते हैं तो मंथली चार्ट में भी सिचुएशन आपको बहुत ज़्यादा खराब नजर नहीं आती है। हायर लेवल पे अब भी आपको ये सस्टेन करता हुआ नजर आता है। यहाँ पर ये एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, ये ब्रेकआउट कंटिन्यू ज़्यादा नहीं हो पाया, वापस गिरावट ज़रूर देखने को मिली, लेकिन अभी तक यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा बियरिश टेरिटरी में मंथली चार्ट पर तो नहीं आया है। अभी फिलहाल ये साइडवेज टेरिटरी में नजर आता है, चाहे आप मंथली चार्ट पे देखें या फिर वीकली चार्ट पे। मोमेंटम तो फिलहाल कम हो चुका है, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन अगर ये लेवल्स के ऊपर निकल जाता है, अठारह हज़ार के ऊपर, ये अठारह हज़ार दो सौ के ऊपर सस्टेन कर जाता है, तो मार्केट में आपको एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। उन्नीस हज़ार की तरफ आपको Nifty 50 बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। नेक्स्ट वीक के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल्स नजर आते हैं, तो अगर यहाँ पर आज का जो लो था, मतलब फ्राइडे का जो लो था, वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर ये फिर से ब्रीच हो जाता है तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये सारे लेवल्स भी ब्रीच हो जाएंगे, क्योंकि ऑलरेडी तीन बार टेस्टेड हो चुके हैं। और हायर लेवल पे अठारह हज़ार दो सौ का रेजिस्टेंस नजर आता है। जो ये लो है आज का, वो अप्रॉक्सीमेटली सत्रह हज़ार पाँच सौ पचास से करके सत्रह हज़ार छः सौ का एरिया है, तो सत्रह हज़ार छः सौ से करके अठारह हज़ार दो सौ हम ये लेवल्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। मतलब 600 पॉइंट की रेंज हमें यहाँ पर एक्सपेक्ट करनी है, जिस हिसाब से इस हफ्ते भी 600 पॉइंट की रेंज हमने देखी थी।
मिड कैप के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे मिड कैप में बहुत ज़्यादा अच्छे संकेत नज़र नहीं आते हैं, क्योंकि ये जो सपोर्ट पे ट्रेड कर रहा है ऑलरेडी एक बार, दो बार, तीन बार यहाँ पर सपोर्ट ले चुका है, चौथी बार यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। सपोर्ट ले लेता है तो अच्छी बात है, लेकिन ये सपोर्ट वीक हो चुका है। तो अगर इस बार यहाँ पर ये सपोर्ट नहीं ले पाता है, गिर जाता है, तो ये आपको और भी ज़्यादा नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। वीकली चार्ट पे सिचुएशन ओवरऑल अब भी अच्छी है, स्ट्रक्चरल बेसिस पे अभी भी आपको ये मजबूती नजर आता है, क्योंकि रैली देखने को मिली, फिर हायर लेवल पे सस्टेन कर रहा है, तो यहाँ से ब्रेकआउट करके ऊपर जाता है तो अच्छी रैली आ सकती है। लेकिन अगर ये लेवल टूट जाता है, जो कि ये तीस हज़ार का लेवल, तो ये वापस नीचे आ सकता है और ये लेवल्स की तरफ बढ़ सकता है ट्वेंटी एट थाउजेंड की तरफ। मोटा मोटी आपको यहाँ पर सात से दस परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। तो मिड कैप अभी इतना ज़्यादा अच्छा देखने को नहीं मिल रहा है जितना निफ्टी स्ट्रक्चरल बेसिस पे है। निफ्टी अभी भी आपको कुछ इसी प्रकार से चलता हुआ नजर आता है, भले ही मोमेंटम वीक है लेकिन ओवरऑल ट्रेंड अब भी बुलिश है, जबकि मिड कैप में फिलहाल ट्रेंड थोड़ा सा साइडवेज होता हुआ नजर आता है। स्मॉल कैप के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे निफ्टी स्मॉल कैप में तो ओवरऑल साइडवेज ट्रेंड ही चल रहा है। यहाँ पर गिरावट देखने को मिली, ये लेवल जैसे ही टूटा आपको यहाँ पर तेजी देखने को मिलनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, ये साइडवेज होता हुआ नजर आया। अब भी ये साइडवेज ही चल रहा है, लेकिन अगर ये नौ हज़ार का लेवल तोड़ देता है तो वापस वीक हो सकता है। अगर ये दस हज़ार का लेवल तोड़ता है तो आपको ये स्ट्रांग होता हुआ नजर आ सकता है। तो क्लियरली अभी तो आपको ये साइडवेज टेरिटरी में चलता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल यहाँ पर स्मॉल कैप, मिड कैप और लार्ज कैप में लार्ज कैप ज़्यादा अच्छा नजर आता है। अब सेक्टर स्पेसिफिक बात करते हैं कि कौन से सेक्टर में ज़्यादा स्ट्रेंथ है, कौन से सेक्टर में वीकनेस नजर आती है। तो शुरुआत करते हैं निफ्टी बैंक से। बैंकिंग सेक्टर के बारे में बात करें तो जिस हिसाब से आपको निफ्टी में रिकवरी देखने को मिल रही है, यहाँ पर भी सेम रिकवरी नजर आती है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि रिकवरी कहाँ से आ रही है, बैंकिंग सेक्टर से आपको रिकवरी नजर आती है। ये एक पॉइंट हो गया, मतलब ये एक अच्छा सेक्टर है, निफ्टी के साथ ही चल रहा है। अगर यहाँ पर आप वीकली चार्ट देखने जाएंगे तो वीकली चार्ट भी आपको यहाँ पर ठीक ठाक नजर आता है, जैसा निफ्टी का नजर आया था कि यहाँ पर ये रेंज ब्रेकडाउन हुआ जरूर था, लेकिन वापस रिकवरी देखने को मिली और रिकवरी एक इंपॉर्टेंट लेवल से आई है। चालीस हज़ार का लेवल एक राउंड ऑफ लेवल तो हो ही जाता है, लेकिन यहाँ से आपको एक ब्रेकआउट भी देखने को मिला था, ये स्ट्रॉन्ग कैंडल भी देखने को मिली थी, तो उसी लेवल से आपको एक यहाँ पर तेजी देखने को मिल रही है। तो स्ट्रक्चरल बेसिस पे अब भी ये बहुत ज़्यादा वीक नहीं हुआ है। हो सकता है कि यहाँ पर थोड़ा और साइडवेज हो सकता है, लेकिन अभी बहुत ज़्यादा वीक नज़र नहीं आता है कि यहाँ पर स्ट्रक्चरल बेसिस पे वीकनेस बन चुकी है, बियरिश ट्रेंड स्थापित हो चुका है, ऐसा फिलहाल हमें बैंकिंग सेक्टर में नज़र नहीं आता है। अगर हम मंथली चार्ट भी देखने जाते हैं तो मंथली चार्ट पे भी सिचुएशन आपको ओवरऑल अच्छी देखने को मिल रही है, क्योंकि एक ब्रेकआउट के बाद ये ऊपर गया, प्रॉपर ब्रेकआउट के बाद आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आया और उसी लेवल पे फिलहाल अब भी ये सस्टेन करने की कोशिश कर रहा है। तो बैंकिंग स्टॉक्स पे हम फोकस कर सकते हैं।
आईटी सेक्टर के बारे में बात करें तो निफ्टी आईटी में भी आप देख पाएंगे आपको रिकवरी नजर आती है। कंटिन्यूअसली यहाँ पर गिरावट देखने को मिली थी, उसके बाद ये साइडवेज होता हुआ नजर आया। फिलहाल यहाँ पर आपको अप ट्रेंड देखने को मिल रहा है। अगर हम वीकली चार्ट पर देखने जाते हैं तो वीकली चार्ट भी ओवरऑल आपको फिलहाल थोड़ा सा अच्छा ही नजर आता है। रिसेंट आपको जो ट्रेंड नजर आता है पिछले चार पाँच हफ्तों का, जहां पर निफ्टी वीक हुआ है, फिर भी आपको निफ्टी आईटी में तेजी देखने को मिली है। तो आईटी स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। रीजन क्या है, नैस्डैक आपको अच्छा परफॉर्म करता हुआ नजर आता है। अगर हम मंथली चार्ट भी देखने जाते हैं तो मंथली चार्ट पे भी ओवरऑल यहाँ पर आपको रैली देखने को मिल सकती है, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकआउट होता हुआ नजर आया था, लेकिन यहाँ पर थोड़ी गिरावट देखने को मिली, वापस ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो निफ्टी आईटी पे भी हम फोकस कर सकते हैं। आईटी स्टॉक्स में भी जहां पर अच्छी स्ट्रेंथ नजर आती है वहां पर हम खरीदारी करने की कोशिश कर सकते हैं। फार्मा सेक्टर के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे 13,500 के करीब के लेवल से कंटिन्यूअसली नीचे आ रहा है, 12,000 के करीब आ चुका है। तो फिलहाल यहाँ पर तो वीकनेस नजर आती है। डेली चार्ट तो वीक है। वीकली चार्ट के बारे में बात करें, वीकली चार्ट मजबूत हुआ था जब यहाँ पर आपको ये ब्रेकआउट देखने को मिला था, लेकिन ये वापस ये लेवल्स के नीचे आता हुआ नजर आता है, ये लेवल के नीचे आ चुका है। तो क्लियरली आपको यहाँ पर तो स्ट्रेंथ देखने को नहीं मिलती है। अगर हम निफ्टी फार्मा का मंथली चार्ट देखने जाते हैं तो हमें पता चलता है कि 2015 के करीब यहाँ पर ऑल टाइम हाई देखने को मिला था, उसके बाद गिरावट देखने को मिली थी, अच्छी रैली देखने को मिली, गिरावट यहां पर देखने को मिल रही है। हायर लेवल्स पे अब भी सस्टेन कर रहा है। मंथली चार्ट बहुत ज़्यादा वीक नहीं है, अब भी ये वापस ऊपर जा सकता है, लेकिन तुरंत जाएगा उसके चांसेस कम है। अभी यहां पर हम थोड़ा बहुत इस लेवल्स में थोड़ा बहुत साइडवेज मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए निफ्टी फार्मा को अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगा। ऑटो सेक्टर के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे निफ्टी ऑटो आपको मजबूत नजर आता है। ऑलमोस्ट यहां पर ब्रेकआउट होने की तैयारी नजर आती है। 13,500 का एक रेजिस्टेंस का लेवल है, उसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अगर हम यहां पर वीकली चार्ट भी देखने जाएंगे तो स्ट्रक्चरल बेसिस पे भी काफी ज्यादा मजबूत है। रैली आई, यहां पर इसने साइडवेज मोमेंटम किया, अब ये ब्रेकआउट की तैयारी पे है। अगर हम ऑल टाइम हाई चार्ट देखने जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको ये काफी ज्यादा मजबूती नजर आता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत टाइम तक इसने गिरावट दिखाई, फिर यहाँ पर इसने कॉन्सोलिडेट किया, फिर ये ब्रेकआउट हुआ है, तो ये कंटिन्यूएशन में ऊपर जा सकता है। वैसे भी ब्रेकआउट के बाद का ये पहला कंटिन्यूएशन है, तो इसमें ज़्यादा कोई इशू नजर नहीं आता है। तो ऑटो सेक्टर एक्चुअली सबसे ज़्यादा मजबूत नजर आता है। एफएमसीजी के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे किस हिसाब से एफएमसीजी में भी ओवरऑल आपको स्ट्रक्चर मजबूत ही नजर आता है। अगर आप वीकली चार्ट भी देखने जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको ओवरऑल स्ट्रेंथ नजर आती है, वीकनेस के कोई संकेत यहाँ पर नजर नहीं आते। यहाँ पर थोड़ा साइडवेज मोमेंटम हुआ, लेकिन वापस ये ऊपर जाने की कोशिश होती हुई नजर आती है। अगर हम मंथली चार्ट देखने जाएंगे तो भी सिचुएशन अच्छी देखने को मिल रही है। हालांकि चार्ट आपको थोड़ा सा स्ट्रेच होता हुआ जरूर नजर आता है, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक में अगर हम जाते हैं तो एक अच्छे स्टॉक्स हमें यहाँ पर मिल सकते हैं। ओवरऑल निफ्टी एफएमसीजी उसी हिसाब से मजबूत नजर आता है जैसा हमें निफ्टी ऑटो नजर आता था। यहां पर ब्रेकआउट हुआ, उसके बाद का पहला कंटिन्यूएशन है, तो ये एक बार और ऊपर जा सकता है।
मेटल सेक्टर के बारे में बात करें तो यहाँ पर तो वीकनेस ही देखने को मिल रही है। अराउंड सात हज़ार के लेवल से ये नीचे आता हुआ नजर आया, साढ़े पाँच हज़ार के करीब सपोर्ट लेकर थोड़ा बहुत ऊपर गया है, लेकिन ओवरऑल डेली चार्ट तो वीक नजर आता है। वीकली चार्ट पे चलते हैं तो वीकली चार्ट पे भी आपको वीकनेस देखने को मिल रही है। जो लास्ट सपोर्ट था उस लेवल के नीचे क्लोज हो चुका है। मंथली चार्ट अगर हम देखने जाते हैं तो मंथली चार्ट पे इतनी ज़्यादा वीकनेस भले ही नहीं है, लेकिन फिर भी वीकनेस तो है, क्योंकि यहाँ पर आपको तीन महीने कंसोलिडेशन देखने को मिला, उसके बाद ये ब्रेकआउट हुआ, उस ब्रेकआउट लेवल के नीचे आ चुका है। तो यहाँ पर अभी हम साइडवेज मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं या फिर गिरावट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो अभी के लिए तेज़ी के लिए तो हमें यहाँ पर अवॉइड करना चाहिए। रियल एस्टेट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे रियल एस्टेट में भी ओवरऑल वीकनेस देखने को मिल रही है। डेली चार्ट पे आप देख सकते हैं किस हिसाब से नीचे आता हुआ नजर आया। वीकली चार्ट देखने जाते हैं तो वीकली चार्ट पे भी कोई ज़्यादा मजबूत नजर नहीं आता है। ये गिरावट देखने को मिली, सपोर्ट लेकर ऊपर जाने की कोशिश हुई, लेकिन वापस आपको ये नीचे आता हुआ नजर आता है। यहाँ से भी ऊपर चला गया होता तो अच्छा होता है, लेकिन वापस ये नीचे आ रहा है तो वीक संकेत है। मंथली चार्ट पे अगर हम देखने जाते हैं जहां पर एक कैंडल वन मंथ को दर्शाती है, यहाँ पर ओवरऑल बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है यहाँ पर, लेकिन बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नज़र नहीं आता है, क्योंकि तीन सौ के ऊपर ये गया था, उसके बाद स्ट्रांग हुआ, फिर यहाँ पर गिरावट हुई। ये लेवल अच्छा लेवल था जहाँ से ये वापस ऊपर जा सकता था, लेकिन अभी यहाँ पर कंसोलिडेशन चलता हुआ नजर आता है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं, यहाँ पर सपोर्ट लेकर वापस फ्यूचर में ऊपर जा सकता है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए फिलहाल हमें यहाँ पर तेज़ी के लिए अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफर करना चाहिए। अगर हम बहुत बड़ी लंबी पोजीशन बनाना चाहते हैं, एक साल दो साल के लिए, तीन साल के लिए, तो आप यहाँ पर नज़र बनाकर रख सकते हैं, अच्छे स्टॉक्स पर फोकस कर सकते हैं। लेकिन इमीडिएट यहाँ पर एक दो हफ्ते एक आध महीने के लिए अगर हम बात करेंगे तो इतना ज़्यादा स्ट्रांग मोमेंटम देखने को नहीं मिल रहा है। तो जो सेक्टर्स जो मजबूत नजर आते हैं वो बैंकिंग सेक्टर है, IT sector है, ऑटो सेक्टर है और एफएमसीजी सेक्टर है। इन चार सेक्टर पर हम नजर बनाकर रख सकते हैं। अब कुछ स्टॉक्स के बारे में बात करते हैं जो कि इन्हीं सेक्टर्स हैं और टेक्निकली मजबूत नजर आते हैं। बैंकिंग सेक्टर से एचडीएफसी बैंक काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है, क्योंकि स्टॉक में यहाँ पर आपको अच्छी रैली देखने को मिली, उसके बाद ये हायर लेवल पे सस्टेन भी कर रहा है। बैंकिंग सेक्टर इतना ज़्यादा आपको नीचे आता हुआ नजर आया, फिर भी एचडीएफसी बैंक में इतनी ज़्यादा गिरावट देखने को नहीं मिली है। अगर आप वीकली चार्ट भी देखने जाएंगे तो आपको पता चलेगा बहुत ही अच्छे लेवल पर ये ट्रेड कर रहा है। यहाँ से एक बार नीचे आया, दूसरी बार नीचे आया, यहाँ पर अभी ये हायर लेवल पर सस्टेन कर रहा है। अभी अगर ये लेवल्स टूट जाते हैं तो आपको एक बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। अगर मंथली चार्ट पे चलते हैं तो भी ये सिचुएशन काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है, क्योंकि स्टॉक में आपको एक अच्छा खासा कंसोलिडेशन देखने को मिला है। दो तीन साल से स्टॉक एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा था, यहाँ पर लोअर लेवल से सपोर्ट लेकर ऊपर गया, दो महीने ऑलरेडी हो चुके हैं, तीसरा महीना यहाँ पर चल रहा है। तो अभी अगर ये सत्रह सौ के ऊपर जाता है, सत्रह सौ पचास का जो एरिया है, ये जोन को अगर तोड़ देता है तो हम यहाँ पर खरीदारी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर पोजीशन बिल्डअप कर सकते हैं, सौ डेढ़ सौ रुपये का स्टॉप लॉस ले सकते हैं और आपको ये अच्छा खासा ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है। अगर आप पोजिशनल बेसिस पे लेना चाहते हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म लेना चाहते हैं, सौ डेढ़ सौ का स्टॉप लॉस लेने की जरूरत नहीं है। पचास साठ रुपये जो भी आपको कैंडल का लो मिलता है उस हिसाब से स्टॉप लॉस लीजिए, आपको easily one is to two का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो तो मिल सकता है। स्ट्रक्चरल बेसिस पे काफ़ी मजबूत है तो प्रोबेबिलिटी यहाँ पर पैसा बनने की ज़्यादा है अगर आपका एंट्री क्राइटेरिया मीट होता है। लेवल टूटने दीजिए, अभी से खरीदने की जरूरत नहीं है। रेजिस्टेंस एक बार टूट जाए उसके बाद हम खरीदारी कर सकते हैं। आईटी सेक्टर से टीसीएस मजबूत नजर आता है। निफ्टी आईटी में हमने देखा इतना ज़्यादा अच्छा ब्रेकआउट नहीं हुआ था। टीसीएस में आपको ऑलरेडी ब्रेकआउट होता हुआ नजर आता है। वीकली चार्ट अगर आप देखने जाएंगे तो आपको पता चलेगा यहाँ पर हायर लेवल्स पे ये क्लोज होना शुरू हो चुका है। हमने ऑलरेडी नीचे के लेवल्स पे यहाँ पर भी पोजिशनल ट्रेड लिया था, वीडियो में डिस्कस किया था, यहाँ पर भी फिर से हमने ऐड किया था, तो अच्छी खासी पोजीशन यहाँ पर हम बिल्ड करते जा रहे हैं। यहाँ पर फिर से हम ऐड करने के बारे में सोच सकते हैं या फिर आप फ्रेश पोजीशन बनाने के बारे में भी सोच सकते हैं। स्टॉक में एक अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आती है। मंथली चार्ट पर अगर आप देखने जाएंगे तो आपको एक अच्छा यहाँ पर पैटर्न प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है, तो आप यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं, यहाँ पर स्टॉप लॉस ले सकते हैं और ऑल टाइम हाई का टारगेट लेकर आप खरीदारी कर सकते हैं। एक अच्छी पोजीशन आपकी यहाँ पर बन सकती है। शॉर्ट टर्म के लिए भी आप खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए यहाँ पर चार्ट पैटर्न इतना मजबूत नहीं है। फ्राइडे की क्लोजिंग इतनी ज़्यादा स्ट्रांग देखने को नहीं मिले क्योंकि ब्रेकआउट कैंडल है। ब्रेकआउट कैंडल ये जो देखने को मिली इतनी मजबूत नहीं है, तो स्विंग ट्रेड एक हफ्ता इतनी छोटी पोजीशन के लिए ये इतना ज़्यादा अच्छा नजर नहीं आता है। लेकिन एज अ पोजिशनल ट्रेड अगर आप लेकर जाना चाहते हैं तो टीसीएस में आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी दिखाई पड़ती है। ऑटो सेक्टर से बात करें तो महिंद्रा एंड महिंद्रा में काफ़ी ज़्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटी नजर आती है। ब्रेकआउट देखने को मिला, ब्रेकआउट होकर वापस नीचे आया, लेकिन वापस ये ऊपर भी जा रहा है। वीकली चार्ट पर अगर आप देखने जाएंगे तो एक प्रॉपर ब्रेकआउट देखने को मिला है, एक अच्छी कैंडल भी आपको यहाँ पर नजर आती है। हायर लेवल पे दो वीक सस्टेन किया फिर ऊपर गया है, तो एक अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला। मंथली चार्ट भी अगर देखने जाते हैं ये भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। एक्चुअली एकदम आपको निफ्टी ऑटो की तरह ही नजर आएगा। यहाँ पर आपको गिरावट देखने को मिली, हायर लेवल पर सस्टेन किया, ब्रेकआउट हुआ और पहली बार ये ऊपर जाता हुआ नजर आता है। पहला कंटिन्यूएशन है तो ये कंटिन्यूएशन सक्सेस होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। अगर दूसरा या तीसरा कंटिन्यूएशन होता है तो वहां पर मोमेंटम भी स्लो होता है और स्टॉप लॉस हिट होने के चांसेस भी थोड़े बहुत बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप यहाँ पर भी एक पोजिशनल ट्रेड या फिर स्विंग ट्रेड करने के बारे में सोच सकते हैं। मोमेंटम एमएनएम में अच्छा है तो यहाँ पर स्विंग ट्रेड भी किया जा सकता है। यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर आप खरीदारी कर सकते हैं वन इस टू टू के लिए। यहाँ पर स्टॉप लॉस लेकर आप पोजिशनल ट्रेड भी कर सकते हैं। एफएमसीजी सेक्टर से हिंदुस्तान यूनिलीवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है। 2750 का रेजिस्टेंस नजर आता है, स्ट्रक्चरल बेसिस पे मजबूत है, तो अगर ये लेवल्स क्रॉस होते हैं तो एक अच्छी रैली आपको देखने को मिल सकती है। वीकली चार्ट पर आप देख सकते हैं पैटर्न कितना अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर हायर लेवल से गिरावट देखने को मिली, सस्टेन करके वापस आपको ये ऊपर जाता हुआ नजर आया, हायर लेवल पे अभी वापस सस्टेन कर रहा है। तो अभी ये लेवल्स टूटते हैं तो आपको एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। ये रैली आपको हायर साइड पे कंटिन्यू होती हुई नजर आ सकती है। मंथली चार्ट पे भी पैटर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। हिंदुस्तान यूनिलीवर भी आपको काफ़ी ज़्यादा टाइम से कॉन्सोलिडेट करता हुआ नजर आता है। ओवरऑल यहाँ पर भी कोई बहुत बड़ी रैली देखने को नहीं मिली है। ये भी आपको इस रेंज में 2000 से करके 2700 के रेंज में कॉन्सोलिडेट कर रहा है। तो अभी अगर ये लेवल टूटता है तो आपको एक अच्छी रैली देखने को मिल सकती है। तो हमने चार स्टॉक्स डिस्कस किए, चार सेक्टर के जो कि मजबूत सेक्टर हैं, उसमें से मजबूत स्टॉक हमने डिस्कस किए हैं। अगर आपने नोटिस किया चारों के चारों स्टॉक्स Nifty 50 का हिस्सा है। तो यहाँ पर जो एनालिसिस थी, जो चार्ट जो है एकदम मैच हो रहे हैं कि भाई mid cap small cap weak है, nifty मजबूत है। तो ये सेगमेंट में हमने देखा, सेगमेंट में कौन सा प्रेफर करना है, लार्ज कैप प्रेफर करना है, और सेक्टर में बैंकिंग, IT, auto और एफएमसीजी प्रेफर करना है। तो चार स्टॉक्स हमने निकाले, वो nifty में भी है। तो इस हिसाब से यहाँ पर एनालिसिस काफी ज्यादा मैच हो रही है, चार्ट काफी ज्यादा मैच होते हुए नजर आते हैं। तो आप इसे स्टडी कर सकते हैं। टेक्निकली मजबूत है तो यहाँ पर आप ट्रेड लेने के बारे में सोच सकते हैं। इन्वेस्टमेंट भी ऑफकोर्स यहाँ पर किया जा सकता है। अब कुछ ऐसे स्टॉक्स डिस्कस करते हैं जहां पर ऑलरेडी अच्छी खासी गिरावट हो चुकी है, सपोर्ट लेवल्स पे ट्रेड कर रहे हैं, जहां पर हम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जहां पर ज्यादा मोमेंटम नहीं है लेकिन वैल्यू हमें नजर आती है। सबसे पहला स्टॉक है कोटक महिंद्रा बैंक। तो कोटक महिंद्रा बैंक देखिए वैल्यू स्टॉक मतलब ऐसा नहीं कि वैल्यूएशन बहुत ही चीप हो गया है। कोटक महिंद्रा बैंक अब भी ऑफकोर्स प्रीमियम वैल्यूएशन पर ही ट्रेड कर रहा है, लेकिन यहाँ पर क्वालिटी भी अच्छी है। और फिलहाल स्टॉक देखिए कितने टाइम से एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, दो साल हो चुके हैं इसी रेंज में आपको ट्रेड करता हुआ नजर आता है। इनफैक्ट आपको दो हज़ार बीस में भी इसी प्राइस में मिल रहा था, अभी भी इसी प्राइस में मिलता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल यहाँ पर देखिए कंपनी अच्छी है, इसीलिए प्राइस करेक्शन नहीं हुआ है, आपको टाइम करेक्शन होता हुआ नजर आता है। वैल्यूएशन महंगा है तो दो चीज हो सकती है, या फिर प्राइस गिर जाएगा या फिर आपको टाइम करेक्शन होता हुआ नजर आएगा। तो कोटक महिंद्रा बैंक में टाइम करेक्शन हो रहा है, तो यहाँ पर लोअर लेवल्स पे आपको नजर आता है। तो एज अ वैल्यू अगर आप यहाँ पर खरीदारी करना चाहते हैं, करने के बारे में सोच सकते हैं। ऑफकोर्स अगर ये सपोर्ट टूट जाता है तो सेल ऑफ भी अच्छा खासा देखने को मिल सकता है, लेकिन एक अटेम्प्ट यहाँ पर इन्वेस्टमेंट के लिए किया जा सकता है। दूसरा स्टॉक है बजाज फाइनेंस। बजाज में आप देख पाएंगे आपको यहाँ पर एक अच्छी रैली देखने को मिली, कंटिन्यूस ऊपर गया, फिर गिरावट देखने को मिली, रैली आई, यहाँ पर सस्टेन करके ऊपर जा सकता था लेकिन ऐसा नहीं हुआ, गिरावट देखने को मिली। वैल्यूएशन हाई नजर आता है मार्केट को तो इसीलिए गिरावट हो रही है, लेकिन 5000 से करके ये जो जोन है पूरा एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है, जहाँ से पहले भी आपको कॉन्सोलिडेट करके ऊपर गया था, यहाँ पर भी सपोर्ट लेकर ऊपर गया, उसी जोन के आसपास आ चुका है। तो इस जोन में आप यहाँ पर खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। जैसा कि हमने कोटक में देखा वैल्यूएशन हाई था इसीलिए टाइम करेक्शन हुआ, बहुत ज़्यादा प्राइस करेक्शन नहीं हुआ। तो बजाज फाइनेंस भी अच्छे फंडामेंटल वाली कंपनी है, तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा प्राइस करेक्शन होगा उसके चांसेस कम है, आपको टाइम करेक्शन होता हुआ नजर आ सकता है। फिलहाल ये लोअर एंड पे ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर आप खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं।
जो एशियन पेंट्स है वो भी इसी कैटेगरी में आता है। भाई कंपनी तो अच्छी है लेकिन वैल्यूएशन आया है, इसीलिए आपको यहाँ पर टाइम करेक्शन देखने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी रैली देखने को मिली है, लेकिन स्टॉक फिलहाल हायर लेवल पे बार बार रेजिस्टेंस फेस करके नीचे आता हुआ नजर आता है। लेकिन पच्चीस से करके छब्बीस का जो लेवल है, जो एक सपोर्ट एरिया में नजर आता है, जहाँ से स्टॉक हमें ब्रेकआउट करता हुआ नजर आया, सपोर्ट लेकर एक बार ऊपर गया था और उसी लेवल पर वापस ट्रेड कर रहा है। तो एक अच्छा लेवल है जहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं as a investment perspective. Momentum नहीं है, इसलिए अगर आप शॉर्ट टर्म के ट्रेडर हैं बहुत जल्दी आपको ये वापस तीन हज़ार, साढ़े तीन, तीन हज़ार जा सकता है, मान लेते हैं साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार आपको इतने जल्दी जाता हुआ नजर आएगा, उसके चांसेस कम है। क्योंकि जैसे ये पहले स्ट्रक्चरली मजबूत नजर आता था, यहाँ पर आपको रैली देखने को मिल रही थी, मोमेंटम देखने को मिल रहा था, वो मोमेंटम फिलहाल मिसिंग नजर आता है। अब ये थोड़ा बहुत साइडवेज होता हुआ नजर आया है, लेकिन एज अ इन्वेस्टमेंट आप यहाँ पर ऑफकोर्स इन्वेस्टमेंट तो कर सकते हैं। अब थोड़ा स्टॉक स्पेसिफिक बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर स्टॉक स्पेसिफिक में तो भाई सबसे पहले अडानी एंटरप्राइज के बारे में बात करेंगे। अडानी एंटरप्राइज ऐसे यहाँ पर हम पूरा अडानी ग्रुप के बारे में बात करने वाले हैं। कंटिन्यूअस गिरावट नजर आती है, लोअर साइड पे ऑलमोस्ट हज़ार रुपए के लेवल तक पहुंच चुका है, लेकिन इंट्राडे में बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली। साठ परसेंट की रिकवरी आपको लोअर लेवल से नजर आती है, जो कि क्लियरली अच्छी बात है, लेकिन अब भी हायर लेवल से काफ़ी ज़्यादा नीचे ही चल रहा है। चार हज़ार दो सौ के करीब इसका ऑल टाइम हाई है, जहाँ से अब भी काफ़ी ज़्यादा नीचे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। लोअर लेवल से 60% रिकवरी आई, मतलब ऐसा नहीं कि पूरा रिकवर हो चुका है, अब भी टाइम है। लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ के बारे में बात करें जो कि हमें अडानी ग्रुप में नजर आती है, तो गोल्डमैन सैक्स ने और जेपी मॉर्गन ने कहा है कि जो अडानी का डेट ऑफर है, यहाँ डेट जो है वो वैल्यू ऑफर कर रहा है ट्रेडिंग क्लाइंट्स को। जो डेट इन्होंने, बॉन्ड्स जो इन्होंने इशू किए हैं डॉलर में, मतलब यूएस मार्केट में जो बॉन्ड्स इनके लिस्टेड हैं वो भी क्रैश हो गए थे, तो वो क्रैश हो गए, लेकिन जो कूपन पेमेंट्स है, मतलब जो इंटरेस्ट जाने वाला है वो तो उतना ही जाने वाला है। लेकिन मान लेते हैं, एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ, हज़ार रुपये का बॉन्ड है, अगर आपको वहाँ पर चार परसेंट का इंटरेस्ट मिलने वाला है, मतलब आपको चालीस रुपये मिलने वाले हैं। लेकिन अभी बॉन्ड का जो वैल्यू है वो हज़ार रुपये से क्रैश होकर दो सौ रुपये हो गया, दो सौ रुपये पे अभी आपको चालीस रुपये मिलने वाले हैं, लेकिन अब अगर अभी आप खरीदेंगे तो आपके लिए तो वो बीस परसेंट का हो जाएगा। इस हिसाब से बॉन्ड की वैल्यू क्रैश हो गई, तो जो यील्ड रहता है वो बढ़ गया है, तो अभी वहाँ पर वैल्यू नजर आ रही है। तो इंटरनेशनली भी यहाँ पर आपको टसल नजर आता है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि नहीं ये खराब है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि यहाँ पर नहीं अभी वैल्यू नजर आती है। तो यहाँ पर आपको बड़ी गेम चलती हुई नजर आती है। तो कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव न्यूज़ भी यहाँ पर देखने को मिली है। लंदन का जो साइंस म्यूजियम है वो अपना एसोसिएशन अडानी ग्रुप के साथ कंटिन्यू ही रखने वाला है, ये भी अच्छी बात है। तो फिलहाल यहाँ पर हाफिया पोर्ट भी हैंडओवर किया, इतने सारा गिरावट के बाद भी, इतने सारे एलिगेशंस के बाद भी आपको पॉजिटिव न्यूज़ देखने को मिल रही है, मतलब दोनों साइड नजर आती है।
हाफिया पोर्ट यहाँ पर हैंड ओवर किया, वो भी अच्छी बात है। इजिप्ट की तरफ से सुएज कैनल में जो भी मदद चाहिए वो भी यहाँ पर आपको मिलने वाली है, तो ये सब पॉजिटिव सिचुएशन है। सेबी ने कहा है कि वो कमिटेड है टू एंश्योरिंग मार्केट इंटीग्रिटी। अब यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि कुछ दिनों में आपको सेबी की तरफ से कुछ ना कुछ ऑफिशियल रिपोर्ट, ऑफिशियल स्टेटमेंट देखने को ज़रूर मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर जो एक्स लॉयर है हरीश साल्वे जी, उन्होंने कहा है, गौतम अडानी के एक्स लॉयर, उन्होंने कहा है कि सेबी को यहाँ पर सेवेंटी सेवेंटी टू आवर्स में कुछ ना कुछ रिपोर्ट देना चाहिए। तो इस हिसाब से लग रहा है कि कुछ ना कुछ आपको सेबी की तरफ से रिपोर्ट तो आएगा। आरबीआई ने ऑलरेडी बोल दिया है सभी बैंक्स को कि भाई आप अपना एक्सपोजर बता दीजिए, और सभी बैंक ने अपना एक्सपोजर बताया भी है। सभी बैंक का जो एक्सपोजर है आरबीआई की जो लिमिट रहती है उसके अंतर्गत ही है। एक्सिस बैंक का अप्रॉक्सीमेटली वन परसेंट है, सारी बैंक्स का आपको वन परसेंट के नीचे ही देखने को मिल रहा है। बैंक ऑफ बड़ौदा के सीईओ संजीव चड्ढा जी ने कहा है कि Bank of Baroda will continue giving loans to Adani group. उन्होंने कहा है कि भाई जो आरबीआई की लिमिट है उसके अंदर ही हम लोग काम कर रहे हैं, हमें तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है। तो ये अडानी ग्रुप के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव स्टेटमेंट हो जाता है मेरे हिसाब से। अगर बैंक ऑफ बड़ौदा का सीईओ बोल रहा है कि भाई हमें तो कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रही है, एसेट मजबूत है, डेट का जो रीपेमेंट होता है वो अभी तक हमें टाइम पर होता हुआ नजर आया है, और अगर यहाँ पर एसेट मिल रहे हैं एज ए कोलैटरल, सब कुछ ठीक लग रहा है, हम यहाँ पर एक रिस्क एनालिसिस करते हैं, क्रेडिट रिस्क एनालिसिस करते हैं, उसके हिसाब से सब कुछ ठीक लग रहा है, तो हमारा काम है लेंडिंग का, तो हम तो पैसे उधार देंगे। तो ये जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं ये आपको बैंकिंग सिस्टम आपको अभी भी अडानी की तरफ ही नजर आता है, जो कि क्लियरली अच्छी बात है। अडानी एंटरप्राइज का ये बात चल रही है कि वो हज़ार करोड़ का बॉन्ड प्लान ला सकते हैं। अभी एफपीओ तो आपको फेल होता हुआ नजर आया, एफपीओ भरा गया था लेकिन रिकॉल कर लिया। अभी भरा भी किसने था, बोल रहे हैं कि भाई जो बड़े बड़े लोग हैं, मुकेश अंबानी जी ने भरा है, मित्तल जी ने भरा है, मेहता जी ने भरा है, तो इस हिसाब से आपको वापस रिकॉल होता हुआ नजर आया। अभी अडानी एंटरप्राइज बात चल रही है कि हज़ार करोड़ का बॉन्ड इशू करेगी, हज़ार करोड़ डेट इंस्ट्रूमेंट के द्वारा वो रेज करने वाली है। कंफर्म नहीं है, स्टेटमेंट आपको कंपनी की तरफ से देखने को नहीं मिला, लेकिन वाया वाया न्यूज़ आपको आती हुई नजर आती है। तो फिलहाल यहाँ पर है नहीं है, आपको बाद में पता चलेगा। ऑलरेडी आपको फेब्रुआरी में कुछ पाँच सौ साठ करोड़, फाइव सिक्सटी करोड़ का रीपेमेंट करना है। रीपेमेंट मतलब इंटरेस्ट का पेमेंट करना है। इंटरेस्ट का पेमेंट अभी अगर यहाँ पर आपको पता चल जाएगा डिफॉल्ट होता है तो क्लियरली सिचुएशन और ख़राब हो जाएगी, लेकिन अगर ये डिफॉल्ट नहीं होता है 560 करोड़, जो कि मेरे हिसाब से अडानी ग्रुप जिस साइज में है, जो काम करती है, उस हिसाब से ये कोई बड़ा अमाउंट नहीं है। अगर ये पेमेंट हो जाता है, मेरे हिसाब से हो जाना चाहिए, तो यहाँ पर आपको और भी ज़्यादा रिकवरी देखने को मिल सकती है। अडानी एंटरप्राइज के चार्ट के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे क्लियरली काफ़ी ज़्यादा वीक चार्ट नज़र आता है। यहाँ पर लास्ट आपको ये प्राइस एक्शन देखने को मिला था, उसके नीचे आ गया, तो ये वीक संकेत था। यहाँ पर आपको क्रैश देखने को मिला है, ये सपोर्ट्स भी आपको टूटते हुए नजर आए हैं। क्लियरली यहाँ पर टेक्निकल एनालिसिस ज़्यादा काम नहीं करता है, तो यहाँ पर अडानी एंटरप्राइज से ज़्यादा अडानी पोर्ट्स पर ही फोकस करना चाहिए।
वो भी अगर आप एक हाई रिस्क टेकर हैं और अडानी ग्रुप ऑफ कंपनीज में खरीदारी करना चाहते हैं, ज़बरदस्ती कुछ नहीं है यहाँ पर, ज़रूरी नहीं है कि काम करना ही है। As a retail investor Adani के शेयर्स में अवॉइड करें उतना ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप एक एच एन आई हैं, ओके ऑफकोर्स HNI यहाँ पर यूट्यूब वीडियोस देखते नहीं है, लेकिन अगर आप एक हायर रिस्क टेकर हो जाते हैं तो आप अडानी पोर्ट्स में थोड़ा बहुत पोजीशन बना सकते हैं। अंबुजा सीमेंट्स और एसीसी, वहाँ पर मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि वहाँ पर शेयर्स प्लेज हैं, लेकिन कंपनी ने क्लैरिफाई किया है तो वो प्लेज किया था, लेकिन अभी वो प्लेज नहीं है, तो ये अच्छी बात हो जाती है। इसीलिए एसीसी और अंबुजा आपको सस्टेन करते हुए भी नजर आए हैं। तो यहाँ पर काफ़ी लोग मुझे कह रहे हैं कि भाई मैं बहुत ज़्यादा बायस्ड हूँ। मैं बायस नहीं हूँ, मैंने अपना एनालिसिस किया है, मैंने देखा है क्या सही है क्या गलत है, और मैंने एक स्टैंड लिया है कि भाई मैं तो यहाँ पर अडानी के साइड पे हूँ। जो रिपोर्ट्स आए हैं उसमें कुछ नया देखने को नहीं मिला है। अगर एक बार सेबी या आरबीआई कंफर्म कर देते हैं तो देखेंगे, भाई सेबी बोल दे कि हाँ भाई उसने पैसा घुमा के रख डाला है, जो कि गलत बात है, तो हम मान सकते हैं। लेकिन अभी उस रिपोर्ट के बेसिस पे तो हमें नहीं मानना चाहिए। अभी जो दिख रहा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो दिखा रहे हैं, कर्जा है लेकिन एसेट्स भी हैं और कैश फ्लोज भी अच्छे हैं, और बैंकिंग सिस्टम अपना बोल रहा है कि कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें, हम तो और लोन देने वाले हैं, एलआईसी बोल रहा है कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो ऑफकोर्स हमें यहाँ पर ज़बरदस्ती यहाँ पर बायसनेस हिंडनबर्ग की तरफ नहीं डालना चाहिए। मैंने अपना स्टैंड यहाँ पर अडानी के साइड लिया है, आप भले मुझे बायस कीजिए, लेकिन मैंने तो अपना रिस्क असेसमेंट करके सब कुछ देख के मैंने अडानी के साइड ही अपना स्टैंड लिया है और उस हिसाब से मैं अपनी पोजीशन बनाने की भी कोशिश करूँगा। इसमें देखिए, इसके कारण बैंक्स में आपको गिरावट देखने को मिली तो मैंने बैंक्स में खरीदारी की है। अडानी पोर्ट्स में मैं प्रेफर करूँगा, अभी तक कुछ खरीदारी नहीं की है, लेकिन एज ए डिस्क्लोजर मैंने प्लानिंग की है कि मैं अडानी पोर्ट्स में थोड़ा बहुत एक्यूमुलेशन करना शुरू करूँगा। हाई रिस्क टेकर मैं बहुत ज़्यादा नहीं हूँ, इसलिए मैं अडानी के दूसरे शेयर ट्रांसमिशन ग्रीन इसमें तो खरीदारी नहीं करूंगा, लेकिन पोर्ट्स पर जहां पर बिजनेस मॉडल सबसे ज़्यादा स्ट्रांग है यहां पर थोड़ा बहुत एक्यूमुलेशन स्लोली स्लोली करने की कोशिश करूंगा। नेक्स्ट स्टॉक जिसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं वो है डिविस लैब। divis lab में भी कंटिन्यूस गिरावट देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट 66% वाई वाई बेसिस पे नीचे गया है और आपको जो रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिली है वो मात्र 32% की है। 32% कम नहीं है ऑफकोर्स, लेकिन प्रॉफिट के मुकाबले देखिए आपको कितना कम देखने को मिल रहा है, मतलब मार्जिन भी नीचे जा रहे हैं, रेवेन्यू नीचे गया, मार्जिन नीचे गया, इसलिए प्रॉफिट बहुत ज़्यादा नीचे गया। अगर हम यहाँ पर फाइनेंशियल ट्रेंड देखने जाते हैं, फाइनेंशियल ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा मजबूत नजर आता है, लेकिन जिस हिसाब से ये पूरा साल गया है, तीन क्वार्टर निकल चुके हैं, एक क्वार्टर बाकी है, जिस हिसाब से प्रॉफिट्स अभी तक आए हैं, रेवेन्यू जिस हिसाब से आए हैं, 2023 में आपको रेवेन्यू एक 2000 तक गिरता हुआ नजर आ सकता है। 2000 करोड़ कम रेवेन्यू होगा, मतलब 7000 करोड़ के आसपास का, सात आठ हज़ार करोड़ हम यहाँ पर मान सकते हैं। ऑलमोस्ट 6000 करोड़ का रेवेन्यू रिपोर्ट किया है, अभी कुछ 1800 करोड़ के आसपास किया था, उतना ही वापस करता है तो 8000 करोड़ का रेवेन्यू उसके आसपास का रेवेन्यू देखने को मिल सकता है। लेकिन प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा नीचे चला गया है। प्रॉफिट आपको 3000 का यहाँ पर देखने को मिला, वो अप्रॉक्सीमेटली 1500 1800 उस रेंज में मिल सकता है।
प्रॉफिट आपको यहाँ पर ये जो 3000 है वो 2000 के नीचे आता हुआ नजर आ सकता है, उसके पूरे चांसेस नजर आते हैं जिस हिसाब से फिलहाल क्वार्टरली ट्रेंड्स नजर आता है। तो ये वीक संकेत है और ये मार्केट को ऑलरेडी पता था क्योंकि कंपनी काम करती है एपीआईज में, तो यहाँ पर उसी हिसाब से गिरावट देखने को मिली क्योंकि कोविड का जो बिजनेस है वो ठंडा हो चुका है। वैल्यूएशन आप देख सकते हैं ट्वेंटी का पी रेशियो है, सेक्टर के साथ ही है, प्राइस टू बुक रेशियो भी लोअर साइड पे है, लेकिन यहाँ पर अगर आप पी रेशियो देखने जाते हैं, उसका ट्रेंड देखने जाते हैं तो आपको पता चलता है काफ़ी ज़्यादा हायर साइड पे था, सिक्सटी सेवेंटी पे पी रेशियो था। तो अभी यहाँ पर मार्केट ने एक्सपेक्ट किया भाई कोविड अभी कम हो चुका है तो इसका बिजनेस भी कम हो जाएगा, तो वैल्यूएशन कुछ ज़्यादा ही हो चुका था, उसे यहाँ पर गिराना था, प्राइस भी यहाँ पर गिर रहा था, अर्निंग्स भी गिर रहा था, तो आपको इस हिसाब से स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। एज अ कंपनी क्या कंपनी खराब हो चुकी है ऐसा मुझे नहीं लग रहा है, लेकिन स्टॉक कंटिन्यूसली नीचे आ रहा है, अभी भी ग्यारह बारह परसेंट की गिरावट आपको रिजल्ट के बाद देखने को मिली है। आप देख सकते हैं कंटिन्यूस आपको जब भी रिजल्ट देखने को मिलता है आपको स्टॉक में नया ब्रेकडाउन देखने को मिलता है। रिजल्ट्स के बाद आपको ये बार बार क्रैश होता हुआ नजर आता है। यहाँ पर भी रिजल्ट्स आए थे, यहाँ पर भी रिजल्ट आए, यहाँ पर भी मेरे हिसाब से रिजल्ट ही आए थे। तो इस हिसाब से जब भी रिजल्ट आए स्टॉक आपको इसी हिसाब से क्रैश होता हुआ नजर आया लास्ट दो चार रिजल्ट से। अगर हम वीकली चार्ट देखने जाते हैं तो यहाँ पर एक कंटिन्यूस वीकनेस आपको देखने को मिल जाती है। जो स्टॉक काफ़ी ज़्यादा मजबूत चल रहा था यहाँ पर आपको वीक होता हुआ नजर आया, यहाँ पर रिकवरी हो जाती अच्छा होता, लेकिन ये तो प्रॉपर वीक कैंडल थी, एकदम ब्रेकडाउन कैंडल, फिर आपको उसी हिसाब से ये कंटिन्यूअसली नीचे ही आता हुआ नजर आया है। अगर हम मंथली चार्ट देखते हैं, लॉन्ग टर्म का चार्ट देखने जाएंगे तो लॉन्ग टर्म में स्टॉक ने अच्छा तो परफॉर्म किया, उसमें कोई डाउट नहीं है। स्टॉक एक मल्टी बैगर स्टॉक रहा है और उसमें भी पर्टिकुलरली आपको 2017 के बाद अच्छी रैली देखने को मिली। अराउंड 800 के लेवल से, अराउंड 500 के लेवल से स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ नजर आया 5000 तक। अभी फिलहाल ये स्टॉक नीचे आ रहा है। टेक्निकली मंथली चार्ट पे अवॉइड है, नो डाउट। यहाँ पर जिस हिसाब से पैटर्न्स बन रहे हैं यहाँ पर खरीदारी करने का कोई सेंस नहीं बनता है, लेकिन फंडामेंटली स्पीकिंग कंपनी खराब नहीं है। कंपनी का बिजनेस कोविड की वजह से जो बढ़ गया था अभी वापस कम हो चुका है। जो पेस, जो ग्रोथ का पेस था जो बढ़ गया था वो कम हो चुका है, लेकिन ग्रोथ ओवरऑल आपको होती हुई नजर आएगी लॉन्ग टर्म में, लेकिन स्लो होगी। जो सीएजीआर आपको दो चार साल में मिल गया था उतना सीएजीआर वापस नहीं मिलेगा, उसके चांसेस थोड़े से कम नजर आते हैं। लेकिन यहाँ पर वैल्यूएशन भी ईज ऑफ हो चुका है। मान लेते हैं अभी ये 25 का पी रेशियो है, वो मेरे हिसाब से बहुत महंगा नहीं है, लेकिन ये आपको 20 के करीब मिल सकता है, क्योंकि ये जिस हिसाब से प्राइस नीचे आता है इस हिसाब से वापस ऊपर नहीं जा पाएगा, आपको कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा, तब तक प्रॉफिट भी वापस बनना शुरू हो जाएगा। तो टाइम करेक्शन की वजह से, प्रॉफिट वापस बढ़ने की वजह से पी रेशियो अपने आप और थोड़ा कम हो जाएगा, 20 के करीब आ सकता है। तो फंडामेंटली स्पीकिंग divis lab में आप खरीदारी कर सकते हैं। यहाँ पर आप स्लोली एक्यूमुलेशन की स्ट्रैटेजी अपना सकते हैं। ये कोई ऐसा नहीं है कि ट्रेंड मजबूत है यहाँ पर नहीं खरीदा तो स्टॉक ये पूरा रैली मिस कर जाएंगे। अब ये ब्रेकडाउन हो रहे हैं, ये स्टॉक नीचे यहाँ पर आ सकता है, वापस ऊपर जाएगा, वापस एक बार गिरावट मिल सकती है। तो आप स्लोली एक्यूमुलेशन करना चाहें तो divis lab को अपने Portfolio में जगह दे सकते हैं।
बाकी टेक्निकली तो ये क्लियर अवॉइड नजर आता है, कब वापस ऊपर जाएगा अभी बताना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। अगर आपके पास पेशेंस हैं तो डिविस लैब में आप थोड़ा स्लोली स्लोली एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोच सकते हैं। तब तक के लिए तो ये सेल ऑन राइस टेक्निकली नजर आता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंडिविजुअल स्टॉक तो नहीं, लेकिन यहाँ पर हम एक सेक्टर के बारे में बात करेंगे। इंश्योरेंस सेक्टर में भारी गिरावट देखने को मिल रही है, क्योंकि जैसे यहाँ पर आपको अनाउंसमेंट देखने को मिला बजट में कि ओवर फाइव लाख का प्रीमियम रहेगा, तो यहाँ पर उसका जो टैक्स फ्री बेनिफिट था वो चला जाएगा, तो यहाँ पर आपको टैक्स लगने वाला इंश्योरेंस प्रीमियम थे। तो ये क्लियरली यहाँ पर इंश्योरेंस सेक्टर मोस्टली उसी बेसिस पे चलता है कि भाई टैक्स बेनिफिट है तो इंश्योरेंस खरीद लेते हैं, उस हिसाब से वो बिजनेस चल रहा है। अगर टैक्स बेनिफिट ही हटा देंगे तो क्लियरली गिरावट तो देखने को मिलने वाली है, क्योंकि वैल्यूएशन ओवरऑल सेक्टर का भी महंगा है, ऐसा नहीं है वो बहुत ही ज़्यादा चीप वैल्यूएशन पे दस पंद्रह के पी रेशियो पे ट्रेड करते हैं। ज़्यादातर इंश्योरेंस स्टॉक्स आपको सत्तर अस्सी ऐसे पी रेशियो पे ट्रेड करते हुए नजर आते हैं, तो वैल्यूएशन भी अच्छा खासा प्रीमियम था, तो अभी स्टॉक्स में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है। तो देखते हैं कौन से स्टॉक्स में कैसा प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है। H D F C life के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे H D F C life list हुआ था दो हज़ार सत्रह के एंड में, उसके बाद स्टॉक ने कोई बहुत बड़े मल्टी बैगर रिटर्न्स बनाकर नहीं दिए हैं। यहाँ पर इंश्योरेंस सेक्टर में मेन प्रॉब्लम ये हो जाती है, कोई भी आपको ऐसा कुछ यहाँ पर बजट में चेंजेस देखने को मिल जाते हैं, रेगुलेटर की तरफ से कोई चेंज देखने को मिल जाता है, स्टॉक यहाँ पर क्रैश होता हुआ नजर आता है। ये तो चलिए कोविड का क्रैश था, लेकिन यहाँ पर भी बजट की वजह से गिरा था, यहाँ पर भी आपको वापस बजट की तरफ बजट की वजह से गिरता हुआ नजर आता है। अब तो ये स्टॉक क्लियर कट अवॉइड ही हो चुका है। यहाँ पर मैंने रिसेंटली पोजीशन बनाई थी क्योंकि स्टॉक आपको ऊपर जाता हुआ नजर आता था, ब्रेकआउट हुआ था, लेकिन स्टॉक अभी क्लियर कट अवॉइड हो चुका है। ये लॉन्ग टर्म की ट्रेंड लाइन टूट चुकी है, उसके नीचे यहाँ पर वीकनेस देखने को मिल रही है। वीकली चार्ट तो इसके नीचे क्लोज भी हो चुका है, तो यहाँ पर अब कोई रिकवरी देखने को मिलती है तो क्लियरली एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी दिखाई पड़ती है। यहाँ पर साढ़े पाँच सौ का लेवल जो कि सपोर्ट था, अभी वो रेजिस्टेंस की तरह काम करने वाला है। टेक्निकली यहाँ पर कोई सेंस नहीं खरीदारी करने का। फंडामेंटली स्पीकिंग भी अगर हम बात करें तो जैसा हमने डिविस लैब में देखा, वहाँ पर फिर भी हमने देखा भाई स्लो ग्रोथ हो सकती है, स्लो ग्रोथ HDFC life में भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर मेन इशू क्या आ रहा है कि वैल्यूएशन अब भी हमें महंगा नजर आता है। ICICI prudential life insurance के बारे में बात करें तो ये अप्रॉक्सीमेटली 2016 के एंड में लिस्ट हुआ था। यहाँ पर भी देखिए आपको सिमिलर प्राइस एक्शन नजर आएगा, यहाँ पर भी वीकनेस ही देखने को मिल रही है, आपको कोई ज़्यादा स्ट्रेंथ नज़र नहीं आती है। ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पर, लेकिन वापस स्टॉक उसके नीचे आ चुका है, तो यहाँ पर ये अवॉइड ही नज़र आता है। शॉर्ट टर्म पोजीशन बनाते हैं तो ठीक है, लेकिन बहुत ज़्यादा बड़ी पोजिशनल ट्रेड यहाँ पर एक बड़ी रैली देखने को मिलेगी, चालीस पचास साठ सौ परसेंट का हमें यहाँ पर गेन होगा, उसके चांसेस फिलहाल थोड़े से कम नज़र आते हैं।
एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस के बारे में बात करें तो टेक्निकली एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस अब भी इतना ज़्यादा वीक नहीं है जितना एचडीएफसी लाइफ या आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस है। एसबीआई लाइफ आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ, अब भी आपको उस लेवल के ऊपर सस्टेन करता हुआ नजर आता है, लेकिन वीकनेस यहाँ पर भी है। किस हिसाब से वीकली चार्ट पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला, स्टॉक में एक बहुत अच्छी रैली देखने को मिली, सपोर्ट लेकर ऊपर भी गया, यहाँ पर भी ब्रेकआउट की तैयारी हो रही थी, लेकिन इस स्टॉक जिस हिसाब से नीचे आया है ये ट्रेंड लाइन आपको टूटती हुई नजर आई है। और एक बात ध्यान में रखिए, भले इंपॉर्टेंट लेवल जो है वो हज़ार रुपये का लेवल है, अभी तक नहीं टूटा है, लेकिन कभी भी अगर ऐसा आपको स्टॉक में देखने को मिलता है कि एक रेजिस्टेंस था, वो रेजिस्टेंस स्टॉक ने तोड़ दिया और स्टॉक ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया और वापस उस रेंज में फंस गया, मतलब अभी स्टॉक में टाइम पास हो सकता है, मतलब ये स्टॉक आपको टाइम करेक्शन में जाता हुआ नजर आ सकता है, ज़्यादा रिटर्न्स आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे, इस हिसाब से ये ट्रेड और कर सकता है। तो अभी ये स्टॉक फंस चुका है हज़ार रुपये के रेंज में और तेरह सौ के रेंज में, तेरह सौ भी नहीं, इनफैक्ट यहाँ पर ग्यारह सौ पचास से बारह सौ ये रेंज में आपको स्टॉक नज़र आ सकता है। तो यहाँ पर अगर आप थोड़ा बहुत स्विंग खेल लेते हैं तो ठीक है, लेकिन बहुत बड़ी पोजीशन यहाँ पर बनाने के चांसेस थोड़े से कम है, नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि स्टॉक में यहाँ पर आपको कोई बड़ा ट्रेंड फिलहाल तो नज़र नहीं आता है। एलआईसी के बारे में बात करें तो एलआईसी भी आप देख सकते हैं नौ सौ रुपये के लेवल से यहाँ पर नीचे आता हुआ नजर आया, रिकवरी देखने को मिली, लेकिन स्टॉक वापस नीचे आ चुका है। तो क्लियरली यहाँ पर भी कोई संकेत नज़र नहीं आते हैं कि कोई बुलिश ट्रेंड है, खरीदारी करनी चाहिए। प्रीवियस ट्रेंड जब तक यही आपको वीक नज़र आता है, यहाँ पर कुछ इस हिसाब से बनता है तो खरीदारी कर सकते हैं ये टारगेट के लिए, लेकिन अभी तो यहाँ पर खरीदारी करने का कोई सेंस नहीं है। ये ऊपर जाएगा तो भी यहाँ से रेजिस्टेंस लेके वापस नीचे आ सकता है, टाइम करेक्शन यहाँ पर देखने को मिल सकता है। तो as a sector insurance sector को आपको फिलहाल के लिए अवॉइड करना चाहिए। यहाँ पर ये जो मेन बेनिफिट होता है इंश्योरेंस का, वो अभी टैक्स बेनिफिट चला गया है, तो अभी अवॉइड करना मेरे हिसाब से तो बेहतर रहेगा। अभी के लिए वेट एंड वॉच करेंगे। शॉर्ट टर्म पोजीशन कुछ स्विंग ट्रेड बनता है तो ठीक है, लेकिन बड़ी पोजिशनल ट्रेड एक दो साल के लिए, छः महीने के लिए, उसमें इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी नज़र नहीं आती है, क्योंकि जो स्टॉक स्ट्रक्चरल बेसिस पे मजबूत हो जाए वहाँ पर तेज़ी के चांसेस भी ज़्यादा होते हैं और वहाँ पर आपको अच्छी रैली भी देखने को मिलती है। यहाँ पर अच्छी रैली देखने के चांसेस थोड़े से कम नजर आते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.